आप किसी से मिले भी नहीं है फिर भी उनसे connect करबाना उनसे प्यार करबाना इसका best example फैलान ये 2001 की Korean romantic movie है एक gangster को पता चलता है कि उसकी wife मर चुकी है पर इस wife से वो कभी भी नहीं मिला है इस movie की ये storyline है और आज मैं आपको ये explain करने वालो हूँ तो चलिए शुरू करते हैं movie start होती है और हमें airport दिखाया कहा है इस airport पर Sicilia land होती है ये जो देश होता है ये Korea होता है Sicilia actually China से होती है और यहाँ अपने relatives को मिलने आई हुए होती है next scene में हमें और एक नया main character इंट्रियूस होता है इसका नाम हम John रखेंगे John एक gaming parlor पर होता है जहाँ आप जूआ भी खिल सकते हैं वहाँ पर एक machine के सामने वो सो गया होता है उसे एक लड़का उठाता है उसे और बहुत ही चीट जाता है वो से बुछता है कि क्या तुम मुझे जानते हो उसे डराता धमकाता है और फिर gaming parlor का जो owner होता है उसके पास चला जाता है उसे भी वो coin के लिए धमकाता है जौन जो होता है अभी अभी जेल जाकर वापस आया होता है जौन एक छोटा से गैंग्सेट होता है और एक गैंग के लिए वो बहुत सारों से काम करता है बॉस के आफिस के बाहर वो खड़ा हूँ होता है अपने बॉस के लिए उसने एक टोस्टर भी गिफ्ट लाय होता है उसका बॉस उसे कहता है कि क्या तुम पागल हो अभी अभी तुम जेल से आयो और डारेक्ली मेरे पास आगे इससे वो ट्रॉबल में आ सकता है इसलिए वो यह बोल रहा होता है जोन का बॉस उसे मारता है और दवह होने के लिए बोलता है जोन का सीटी में डिविटीज बेचने का एक दुकान होता है इसे शॉप में वो बच्चों के बॉन टेप्स भी बेचता था इसी वज़े से वो अरेस्ट हो चुका था और इसी वज़े से वो जेल गया था जब ये वापस आता है तब देखता है कि ये दुकान कोई आल चरा रहा है जिस लड़की को जॉन ये दुकान समालने के लिए छोड़ कर गया था ये उसके साथ इंटिमेट हो चुका है जॉन उसे धमकी दे कर जाता है अब मैं बॉस के पास जाने वाला हूँ अगर उसने मुझे अलग कुछ कहा तो मैं तुम्हें मार दूँगा जॉन फिन हमें दिखता है कि वो अपने फ्रेंड के साथ आता है उसके साथ ही वो रहता है वो अपने friend को लाट मारता है और beer लाने के लिए बोलता है का friend उसे यह beer दे नहीं रहा होता तो उसे जँता है उसका friend फिर उसे कहता है कि freeze में वो है तुम जा कर ले सकते हो जिस तरह से friends होते है एक दुसरे को मर मरोड कर कुछ भी चीजे मांग लेते हैं इस तरह से इन दोनों की फ्रेंडशीब होती है नेकसिन में हमें जॉन का पॉस दिखाय गया है वो एक कलब में होता है और वहां की जो प्रोस्टेटर होती है उसको बहुत ही डाट रहा होता है उसे कहता है कि दुम जो पैसे लाटी थी वो बहुत ही कम हो चुखे है उसे पता होता है कि यह गड़ बर्ड करर रही है वो उसे धमकी देता है और अलग प्लेस पर जाकर पैसे कमानी के लिए बोलता है इस लड़की के जो इंचाज होते है जिनको इसने पैसे देने चाहिए थे उनको भी डाटता है इन्हें मारता है और कहता है कि हम ऐसे चीजों को स्लीप नहीं होने दे सकते वो कहता है कि हम ऐसे चीजों को अगर लूस होने देंगे तो यह empire हम खो देंगे यह बहुत ही strict होता है और बहुत ही जालिम होता है उसके boss से मिलने फिर John रात में आता है John को उसका boss as a bouncer क्लब में job देने वाला था उसके friend ने उसे कहा था कि bouncer से अच्छा तो तुम waiter बन जाओ तो यही बात करने के लिए वो अपने boss के पास आया है यह boss से जब वो बात करता है तो boss इसके लिए मना करतेता है पर John इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकता रात में John और उसका friend डिनर कर रहे होते और discuss कर रहे होते कौन से boxing champion अच्छा है यह डिनर करते वक्त उठ जाते और एक दूसरे के साथ boxing करने लग जाते है John दूसरे दिन गैंकी कुछ लड़कों से मिलता है वो brag करने के लिए कहता है कि अगर तुमसे कुछ काम होना पाए तो मुझे बता देना मैं कर दूंगा John जो होता है बहुत सालों से गैंक के साथ होता है तो उनका senior होता है वो फिर उसे कहते भी है कि एक काम है जो तुम कर सकते हो वो फिर उसे एक noodle shop पर लेकर आते है वहाँ कि जो एक old lady होती है वो गैंक को हमेशा सर्व करती है बहुत सालों से गैंक के member यहाँ आते है और खाना वेगरा खा कर चले जाते है जॉन भी यहाँ आता रहता है और इस बार इसने जो लोन लिया था वो पे नहीं कर पा रही इसी वज़े से उसे डराना धमकाना है जॉन यह ट्राय करता है पर बोलती है कि मैं तुम्हें कितने बार खिला है वोसे वो ऐसी जटक देती है जॉन भी ज़्यादा कुछ करने पाता क्योंकि वो उसकी परती सिंपधिक होता है फिर गयाँ का एक नया लड़का उठता है और उस लेड़ी को साइन में फेक देता है जॉन उसे रोगने के कोशिश करता है जॉन को भी मारता है फिर ये सब उस ओल लेड़ी को धमगी देते है कि हम तुमारा पूरा दुकान जला देंगे और केरोसिन पर डालने लग जाते है फिर ये ओल लेड़ी कहती कि मैं कुछ भी करूंगी तुमारा लोन में पेई कर दूंगी जब बाहर आते है तो गैंका लड़का जॉन को कहता है ये तुम हमारे सिनेर हो पर हम तुमें सिनेर कैसे बुला सकते है तुम उस ओल लेड़ी को भी हैंडल नहीं कर पाए तुम सौप्ट हो चुके हो और इस काम के लिए तुम नहीं बने हो ये कहकर वो जा रहा होता है तभी जॉन को बहुत ही खुस्सा आ जाता है वो एक ब्रिटल पत्थर लेता है और उसके सर में डाल देता है इन सब का अब जगड़ा हो जाता है जॉन सिनेर है और ये सब जुनियर थे फिर भी इन में फाइट हो चुकी है तो एक प्रॉल्म हो जाता है अब बोस ने इन सब को बुला आता है जो भी सब लड़के होते है इन सब को उनका बोस बहुत ही मारता है जॉन को भी जाने के लिए बोलता है पर जॉन वहाँ से जा नहीं रहा होता उसका बॉस उसे कहता है कि इन लड़कों के साथ तुम्हारा जगर नहीं होना चाहिए था जॉन कहता है कि उस ओर लेडी को पर वो उसे बोलने ने देता जॉन का बॉस उसे कहता है कि तुम पास्ट में क्योट के पड़े हो तुम जिस तरह से बिहेव कर रहे हो वैसे अगर में करता तुम्हें अपने आपको मार टालता जॉन सुनने रहा होता तो जॉन को भी वो बहुत मारता है जॉन को मार कर फिर वो उसके बारे में लेकर आता है उसे कहता है कि हम दोनों ने गैंग एक साथी जॉइन की थी पर मैं कहा का कहा पोच गया जो गट्स इस काम के लिए लगते है वो तुमें नहीं है तुमारा हार्ड बहुत ही सॉफ्ट है उसे बहुत सारी दारू वो यहाँ पिला रहा होता है इस बार में फिर जॉण का बוס नोटिस करता है कि एक दूसरी गैंग का लड़का यहाँ आ चुका है यहाँ जो गैंग होती है उनकी टरोलडोरी फिक्स्ट होती है एक दूसरे की टरोलडोरी में नहीं आ सकते फिर वो उस लड़के पर छीट जाता है उसे बाहर निकल लेता है ये दूसरे गैंग की मेंबर को वो बहुत ही मारता है जॉन भी बाहर निकलता है ये दूसरे गैंग का मेंबर अब जॉन के बॉस को ही मार रहा होता है तो जॉन उसको बहुत मारता है ये दोनों मिलकर उसे जान से मार देते हैं दूसरे दिन जॉन का बॉस उसे अपने ओफिस में बुलाता है उसे कहता है जिस आदमी को हमने मार देया था उसे पुलिस जुन रहे है पुलिस का जो शब होता है ये बॉस पर ही होता है वो कहता है कि मेरे जगे पर अगर तूम जेल में चले गए तो इब बहुत ही अच्छा होगा बहुत सारे पैसे वो इसके लिए उसे देने वाला होता है उसे कहता है कि तुम्हें हमेशा एक बोट खरीनी थी तुम्हें अपने गाउ जाना था मैं तुम्हारे लिए ये बाई करके दे सकता हूँ मैं तुम्हें बहुत सारी help कर सकता हूँ अगर मैं इस उमर में जेल में चला गया तो मैं जो अब boss हो यह सब मुझसे झीन लिया जाएगा मेरा career तबाग हो जाएँगा मैं होने नहीं दे सकता वो उसे कहता है कि तुम मेरे फ्रेंड हो, प्लीज मेरे लिए इतना तो करो जॉन फिर उसे कहता है कि मुझे सोचने के लिए जराब वक्त चाहिए फिर वहाँ से चला जाता है जब रात होती है तो जॉन अपने फ्रेंज के साथ तारू पी रहा होता है जब उसे बहुत सारी जड़ जाती है तो वो अपने गाउ के बारे में कहने लग जाता है वो कहता है कि यह जो बेधर है यह सोए बहुत सारी fishing चलती है उसे fishing करना बहुत है अच्छा लगता है वो कहता है कि जब मैं अपने गाउ जाऊंगा कि तुम boat bike कर सको John फिर चिर जाता है क्योंकि यह सच होता है वो फिर बाहर आता है और अपने boss को call करता है उसे कहता है क्या सचे उच में तुम मुझे पैसे देने वाले हो उसका boss उसे हा कहता है फिर John कहता है कि पहले पैसे मेरे अकॉर्ण में डाल दो उसके बाद मैं इस काम के लिए रेडी हो जाऊंगा जब नेक्स दिन आता है तो जॉन अपने घर पर होता है और पुलिस दर्वाजा खट-कटाती है उसे लगता है कि पुलिस उसे ले जाने के लिए आई है और पुलिस उसे कहती है कि तुम्हारे वाइफ मर चुकी है ये सिन यही खतम हो जाता है और नेक्सन में हमें फिर से सिसिलिया दिखाई गई है सिसिलिया अब कोरिया में अपने रिलेटूस से मिलने के लिए आ रही होती है वो टैक्से से उतरती है और जो पता होता है वहाँ जाती है वहाँ एक दुसरी ही लेडी होती है वो से कहती है कि तुम्हारे जो रिलेटूस है वो कबके यहाँ से चले गए है वो युनाइटेट स्टेट्स में कैनाडा में रह रहे होती है सिसिलिया जो होती है उसके फैमिली मर चुकी होती है चाइना में उसका कोई नहीं बाकी रहता इसलिए वो कोरिया आई हुई थी है पर अब उसके रिलेडियोज भी कोरिया में नहीं है तो एक बहुती बड़ी प्रॉल्म है जब वो वहाँ से बाहर निकलती है तो एक बिल्डिंग पर hope लिखा होता है वो फिर से hopeful हो जाती है वो अपने embassy में आती है उनसे कहती है कि अब में क्या करों वहाँ के जो लेडियोज धी है उससे कहती है कि अगर तुम्हारे लेडियोज यहार नहीं है तुम्हारे विशा cancel हो सकता है तुम यहां नहीं रह सकती ये एक बड़ी प्रावलम हो जाती है तो वो कहती है कि कुछ तो हुए होगा जो मैं यहां रह सकती हूँ ये लेड़ी फिर उसे कहती है वो उसे सला देती है कि अगर उसने लोकल कोरियन के साथ शादी कर ली तो ये इससे बढ़ सकती है वो यहां रह सकती है नेक सीन में जोन और उसका फ्रेंड दिखता है जोन बैसो के लिए सीसीलिया से शादी करने वाला होता है उसने वेपर साइन कर दी होते है और वो जोन को दे देता है Sicilia ओफेस में होती है और John बाहर होता है John का फ्रेंड उसे कहता है कि एक बार उसे देखतो लो उसे देखता है पर इसमें ज़ादा वो थोड़् नहीं देता John शाधी के लिए है इसलिए उसने स्कार पहना होता है John का अंदर जाने के लिए कुछ भी काम नहीं रहता जॉन का फ्रेंड फिर आता है और वो स्क्राप सिसिलिया को दे देता है अब हमें पता है कि जॉन की वाइव सिसिलिया थी और वो मर चुकी है सिसिलिया जिस टाउन में रह रही थी वहाँ जाकर अब जॉन को सब पेपर वर्क वेगरा सब साइन करना पड़ेगा यह सब काम उसे करने पढ़ेंगे और इसमें टाइम होगा तो इसलिए वो उसके बॉस पर पास आया हुआ होता है उसका बॉस उसे कहता है कि जा कराओ पर जब तुम वापस आओगे तब तुम्हें जेल में जाना है वो उसे थोड़े से पैसे भी दे देता है जब जॉन ऑफिस से निकलता है तो जॉन की जुनियर्स होते है उन्हें बाव करने के लिए जॉन का बॉस कहता है जॉन का प्रिस्पेक्ट मिलने लग जाती है जॉन अपने फ्रेंड्ड के साथ सिसिलिया के गाउ जा रहा होता है Sicilia की birth date उसका social security number उसके सब जो details है वो सब रट रहा होता है पुलिस ने अगर उसे कुछ question पुछे तो यह suspicious नहीं लगना चाहिए इसलिए यह सब वो कर रहे होते है जॉन का friend Sicilia की photo उसे दिखाता है वो कहता है कि पुलिस ने अगर तुमें बुचा तो यह identify करना आना चाहिए जॉन जब Sicilia की photo देखता है उसे बहुत ही दूख होता है वो कहता है कि यह बहुत ही beautiful है इसके साथ यह कैसे हो सकता है इसकी age बहुत ही कम होती है इसने life का experience ने लिया है इसलिए इसे बहुत ही अब बुरा लग रहा होता है फिर से हमें Sicilia दिखाए गई है हमें पता है कि Sicilia ने जॉन को बहुत सारे पैसे दिये है पर यह जो पैसे थे जॉन के friend से उसने lane किये थे जॉन के friend के connections होते है तो एक boss से उसने पैसे लिये होते है अब Sicilia उस boss के नीचे काम करने वाली होती है जॉन का friend Sicilia के boss के पास उसे लेकर आता है उस पैसो को चुकता करने के लिए उसे strip करने पढ़ने वाला होता है जब वो इस office में होती है और अपने boss से बात कर रही होती है तो भी उसे खासी आ जाती है खासते वक उसके हाथ में खुन भी लग जाता है इसे boss डर जाता है इसे जो बिमारी है दुसरों को भी हो सकती है इसे वो बहुत ही डर जाता है और ये काम अब उसे वो नहीं करने देने वाला होता फिर जान का friend और उसका boss ये सब उसे एक laundry में लेकर आते है एक old lady का laundry होती है और उसे वो कहते है ये तुम्हारे लेक काम करेगी इसके जो भी सब पैसे आएंगे ये उसका boss लेने वाला होता है ये old lady कहती है कि बहुत इसकीनी है इससे एक कपड़े दोने वाला काम कैसे हो सकता है ये old lady नाराज होती है कि ये काम कुछ भी नहीं कर सकेगी फिर भी उसे accept कर लेती है एक छोटा सा room होता है जो उसे सोने के लिए वो दे देती है इस room में वो आती है पानी का नल स्टाट करती है इस पानी के नल से बहुत इगंदा बानी आता है इस पानी के आवाज में रोने लग जाती है उसके पास अब family भी नहीं है और उसे बहुत इअकेला मैसूस होता है दूसरे दिन सिसिलिया बहुत सारे कपड़े दोती है और जब ये old lady देखती है तो वो हैरान हो जाती है वो amazed होती है कि इतनी सी लड़की इतने सारे कपड़े कैसे दो सकती है फिर ये old lady वहाँ कि उसे language सिखाती है सिसिलिया जो होती है उसे Korean आती है पर उतनी अच्छी नहीं आती तो उसे Korean सिखाती रहती है सिसिलिया अब इस काम में अच्छे से गुल मिल जाती है सिसिलिया ने जोन के लिए एक letter लिखा होता है जो जोन को अब मिल जाता है उसमें लिखा होता है कि thank you मुझसे शादी करने के लिए मैं आपकी बहुत ही शुक्र गुजारू अगर आप मुझसे शादी नहीं करते तो मैं कूरिया में नहीं रह पाती इतने अच्छे लोगों से मैं नहीं मिल पाती जो सब मेरे आसपास लोग है ये बहुत ही kind है इन सब से ज़्यादा kind आप है जो आपने मुझसे शादी की है जोन ये पढ़ता है और उसे और भी जादा uncomfortable महसुस होता है उसके लिए और भी उसे बुरा लगता है जोन का friend सिसिलिया के boss से मिलने जोन को ले कर जाता है ये सब lunch कर रहे होते है तो सिसिलिया का boss कहता है वो मुझे बहुत सारे पैसे ओग करती थी और वो मर गई वो उसे गालिया दे रहा होता है रात में जब जौन सोरा होता है तो सिसिलिया का लेटर फिर से बढ़ता है वो कहता है कि इसकी येज इतनी कम थी फिर भी के से मर सकती है वो इस room में बहत ही warm महसुस करता है वो अब जेल में जाने वाला है तो इस रूम के लिए वो बहुत ही grateful है एक सिन में हमें फिर से सिसिलिया दिखाए गई है और उसकी पुछताच करने के लिए कुछ पुलिस ओफिसर आते है वो इल्ली के लिए यहां रह सकती है इसी वज़े से उसके marriage papers वेगरा वो देखते है ओल लेडी उसे cover करती है और वहां से पुलिस को जल्दी से भगा देती है सिसिलिया अपने रूम में आती है तो फिर से अपने पती का यानि की जॉन का फोटो देखती है इस फोटो को देखकर अब वो फ्रेम कर लेती है इस world में अब उसका अपना कोई भी नहीं है जॉन जो है यह अंजाना है फिर भी उसका पती है इसका ही उसे सहारा है इसलिए उसका photo फोटो फ्रेम कर लेती है और हमेशा यह देखती रहती है उसके लिए और एक later इसने लिखा होता है सिसलिया जब गवाव में थी और यह वाशिंग का काम कर रही थी तो जॉन का फ्रेम भी उसे मिला था सिसलिया उसे thank you बोली थी और उसने कहा था कि जॉन को तुम thank you कह दो जॉन के फ्रेम ने उसे कहा था कि जॉन भी तुम्हें बहुत ही मिस करता है ये सुनकर उसे बहुत ही अच्छा लगा था जॉन के फ्रेंड ने सिसिलिया को कहा था कि बीच पर चल कर हम कुछ शूट करेंगे इसके लिए भी सिसिलिया रेडी हो जाती है नेक्स दिन में सिसिलिया हमें एक सूपर शॉप में दिखाए गई है या आकर वो टूथपरेश खरीती है इस बार वो दो टूथपरेश लेती है उसे लगता है वो जॉन से कभी ना कभी तो मिलेगी ही इसी वज़े से ये दो टूथपरेश उसने लेए होते है उसे खरीत कर बहुत ही रोमेंटिक और अच्छा मैसूस होता है नेक्स दिन जब वो कपड़े परिस्ट कर रही हुती है तो उसके मूझ से बहुत ज़ाधा खोनाने लग जाता है उसे बहुत ही तकलिफ होती है और राद में भी वो सोनी पाती अब नेक्स दिन में हमें दिखता है कि जॉन सिसिलिया के टाउन में आ चुका है यहां बहुत सारा बर्फ जमा हुआ हो देखता है उसका जो freedom है इसके बहुत एक कम दिन अब बचे हुए है तो इस बर्फ पे वो नाचने लगता है अब जॉन उसका फ्रेंड पुली स्टेशन आते है पुली स्टेशन आने के बाद जॉन डहरा होता है वो उसका फ्रेंड उसे courage देता है उसे अंदर लेकर जाता है सब formalities वो complete कर लेते है हमें फिर से सिसिलिया का scene दिखाये गया है और वो अपने बोस के पास आती है उससे कहती है कि मैं मरने वाली हूँ उसका बोस बहुत strict होता है और खेता है वो के थी है कि मैं मरने वाली हूँ जोन की प्रती उसे feelings आने लग गई होती है और फिर वो उसे मिलना चाती है वो मरने वाली है इसलिए वो जोन के शहर में भी आ जाती है जोन अपने shop में होता है उसे बाहर से वो देखती है वो आपने आपको एक बार देख लिए थी है कैसे वो दिख रही है वो आज उससे पहली बार मिलने वाली है तभी वो आप पूलिस आ जाती है जोन ने जो illegal tape sale की थी इसी वज़े से उसे arrest कर लिया जाता है जोन और सिसिलिया यहां मिलनी पाते हमें फिर से जोन दिखाई गया है और सिसिलिया को जो memory होता है वहाँ आता है candle जलाता है और बाहर आकर बेट जाता है उसके बाद फिर सिसिलिया की body उसी दिखाई जाती है यह वो देख नहीं पाता और वहाँ रोने लग जाता है उसका फ्रेंड़ से कहता है कि बस हो गई आप आक्टिंग बहुत आच्छी तुम आक्टिंग कर रहे हो पर जोन को यह सब सच मुछ में महसूस हो रहा हुता है जोन और उसका फ्रेंड जब рात में टीनर कर रहे होते जोन कहता है कि कितनी गटिया तुम आदमी हो सिसिल्या मर चुकी है और वो ताव से खा रहा है इसलिए उसे बहुत बुरा लग रहा होता है जॉन का फ्रेंड उसे कहता है या अपने आपको क्या तुमने देखा है तुम भी मुझसे ज़्यादा गटिया हो जॉन कहता है कि मैं भी तुमारे तरह ही हूँ हम इतने बुरे हैं पर फिर भी हम जी रहे हैं और सिसिल्या के सिमर गए उसे गिल्ट ओफ सेर्वाइवल महसूस हो रही है अब जॉन का काम खतम हो चुका है वहाँ से जाने वाला होता है उसके बॉस का उसे कॉल आता है जॉन को उसका बॉस फेसे याद करा दे रहा होता है कि उसे जिल में जाना है सिसिल्या जहां रह रह रही थी वहाँ पर जॉन आ जाता है वहाँ की जो ओल लेड़ी होती है उसे बोलती है अब तुम आये हो वो तुम्हारा कितना वेट कर रही थी तो यह मालूम में नहीं है उससे बहुत डाटती है इस ओल लेड़ी को उनकी जो अरेजमेंट थी इसके बारे में नहीं पता है जॉन से सिलिया कर रूंग देखता है उसकी सब चीज़े देखता है उसका प्रेजन्स वो वहाँ महसुस करता है जॉन जब जार होता है तो ओल लेड़ी उसे एक लेडर दे दिती है इस सिलिया ने जॉन के लिए लिखा होता है जॉन फिर सी के पास जाता है वहाँ अकेले बेट कर वो लेडर पढ़ने लग जाता है उसमें लिखा होता है कि अगर तुम्हें लेटर मिल चुका है तुम्हें मर चुकी हूँ आपने मुझे चो काइडनेस दिखाया इसके लिए मैं बहुत ही थैंक्फूल हूँ जब मैं आपकी बिक्चर दिखती थी इसे आपसे मुझे पैर हो गया मैं बहुत ही अकेली थी और यह बहुत ही difficult था पर जब भी मैं आपकी फोटो दिखती थी आप फोटो में हमेशा smile करते रहते थे मुझे आपसे एक favor मांगना है कि as a wife क्या मैं आपकी wife बन कर मर सकती हूँ जब मैं मरूंगे तो please मुझे देखनी के लिए आपाना उसकी जो last wish है यह John ने fulfill कर दी है उसमें लिखा होता है कि world में उससे भी वो सबसे ज़ादा प्यार करती है John लेटर पढ़ता है और बहुत emotional हो जाता है वो रोने लग जाता है John फिर घर पर आ जाता है वो अपने boss के साथ उसकी meeting होती है वो अपने boss को कहे देता है कि अब मैं jail नहीं जाना चाता वो अपने गाव जाकर अपने life जीना चाता है John फिर अपने घर आ जाता है उसका friend भी उसके साथ होता है John अब जाने वाला है तो उसका friend उसे कहता है कि दो मिनिट यहार रुको मैं तुमारे लिए कुछ लाना चाता हूँ John जरा बहुर होने लग जाता है तो कुछ movies विकराओ देख ले इसके लिए CDs देखने लग जाता है एक CD पर Sicilia का नाम होता है John को जो friend था उसने Sicilia को कहा था कि बीच पर आओ हम तुमारा कुछ art बनाएंगे यह tape फिर John लगता है इसकी जो शुरुवात होती है उसमें John का friend उससे बोलता है कि तुम John को मिस करती हो तो John के लिए तुम गाना गाओ इसमें Sicilia गाना गाते होए दिखती है John ने देखकर रोने लग जाता है तभी उसका जो friend होता है वो आपस आ जाता है एक तार उसने लाए होता है John के नेक पर वो बान देता है और John को गला घुटकर वो मार देता है John उसके लास्ट पोलो में Sicilia को देखते देखते ही मर जाता है यही यह movie end हो जाती है John के बोस को John ने वादा किया था और John का जो boss था वो बहुत इस्टिक था हमने देखा था कि उसने movie के first में ही कहा था कि चीजों को हम ऐसे lose नहीं छोड़ सकते हमें पुरा काम करना चाहिए और हम ऐस situation को handle करना चाहिए वरना हम हमारी power lose कर सकते John को जाने देना यह power lose करने जैसा है तो इसलिए John को वो मार डालता है John और Cecilia दोनों बहुत ही अकेले थे यह दोनों कभी भी एक दूसरे से मिलने पाए पर जब इनके life में एक दूसरे को उन्होंने याद किया तो वो सेम महसूस कर रहे थे John की life अब बरवाद होने वाली थी उसके पास कोई नहीं था और वो जेल में भी जाने वाला था उसका respect कोई नहीं करता था और उसके life में उसे मज़ा भी नहीं आ रहा था Cecilia जो थी उसको कोई नहीं था वो इस दुनिया में अकेली थी यह दोनों बहुत ही जादा अकेले थे एक दुसरे से अगर यह मिल जाते तो इन दोनों का अकेला बंदूर हो जाता यह दोनों सेम फिल करते थे एक दुसरे से यह पैर करने लग गए थे टाइम इनके साइट पर नहीं था जॉन का एक ही ड्रीम था कि वो अपने गाव में जा सके और वो आप फिशिंग कर सके जब सिसलिया का लेटर ओपड़ रहा था वो सीके बास आया था उसे जो सब चीज़े पैरि है सिसलिया को भी फिरीडम नहीं पा सकी जॉन भी यही फिरीडम पाना चाता था इसलिए उसके बॉस को उसने मना कर दिया था पर वो कभी ये freedom पा नहीं सका उसके last follow में सिसिलिया और समुंदर ये दोनों उसके जो पैरी चीज़े थी इन्हें देखते देखते ही हो मर गया इस movie में silence, loneliness और longing ये बहुत ही beautiful दिखाया गया है अगर आपको ये movie अच्छे लगी होगी तो प्लीज इस video को like कर दिजए मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस channel को subscribe भी कर दिजए और bell notification आइकोन भी दबा दिजए हम फिर से मिलेंगे नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये